ये सिंपल lace डिज़ाइन को आप सीड beads या पर्ल से डेकोरेट भी कर, कर सकते हैं या सिंपल भी रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने थ्रेड सपोज़ यहाँ पर अटैच किए आपने। उसके बाद हमें चेन वन सिंगल Crochet की फाउंडेशन रो बनाना है। ये chain one single crochet, chain one single crochet. Foundation row complete होने के बाद हमें चेन वन बना के टर्न करना है अपने वर्क को। अब फर्स्ट स्पेस में हम सिंगल Crochet बनाएंगे, फिर से चेन वन बनाएंगे, सेकेंड स्पेस में सिंगल Crochet बनाएंगे इस तरह से। अब चेन थ्री बनाएंगे, वन टू थ्री। अब हमें चेन थ्री पिकॉट बनाना है। ये थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का पिकॉट है। इसके लिए हमें ये जो हमने सिंगल Crochet बनाया है इसके अराउंड में जाकर हमें टू सिंगल Crochet बनाना है, वन टू, इस तरह से। अब हमें इसके बाद जो स्पेस आती है, चेन वन स्पेस जो हमने पहले बनाए थे बेस लाइन में, ये एक स्किप करेंगे और डायरेक्टली नेक्स्ट स्पेस में जाकर हम इसे सिंगल Crochet बनाएंगे नेक्स्ट स्पेस में इस तरह से, और ये अटैच हो गया। फिर से हम चेन थ्री बनाएंगे, वन टू थ्री, और ये जो स्पेस बनी है, ये जो सिंगल Crochet के बीच में जो स्पेस है, ये गैप है, ये जो सिंगल Crochet बनाए हैं इसके ही अराउंड में हमें टू सिंगल Crochet बनाना है। तो ये थोड़ा मॉडिफाइड पिकॉट है। ये इस तरह से ये रो को हम कंप्लीट करेंगे। ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है, ये lace एकदम बारीक सी बनती है। आप चाहिए तो फर्स्ट, सिर्फ फर्स्ट रो ही बना सकते हैं ऐसी, और अगर चाहिए तो सेकेंड रो भी आप ऐड कर सकते हैं। तो ये टू सिंगल Crochet बनाने के बाद नेक्स्ट स्पेस डायरेक्टली स्किप करेंगे और उसके वन स्पेस स्किप करके नेक्स्ट स्पेस में जाएंगे और यहाँ पर सिंगल Crochet बना देंगे। अब सेम मैं यही रिपीट करूँगी, chain three two three two single crochet बनाएंगे। ये जो सिंगल Crochet बनाए हैं उसके अराउंड में, मतलब जो हमने सिंगल Crochet बनाया उसके अतराफ में हमको जाकर टू सिंगल Crochet बनाना है। तो इस तरह से पिकॉट हुआ। अब वन स्पेस को स्किप करना है वन स्पेस, और नेक्स्ट स्पेस में हमें जाके इसे सिंगल Crochet बनाकर अटैच कर देना है। तो ये पूरी रो को हम सिर्फ यही करके रिपीट करते रहेंगे और ये रो को कंप्लीट करेंगे। वन टू, ये रो को इस तरह कंप्लीट करेंगे। ये फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। आप देख सकते हैं कितनी ब्यूटीफुल लग रही है। अगर आपको चाहिए तो आप ये इतनी बारीक lace भी बना सकते हैं रो वन की। अगर सेकेंड रो ऐड करना है तो स्टार्टिंग पॉइंट पे ही हमें थ्रेड को फिर से अटैच करना है। ये मैंने थ्रेड अटैच किया। अब चेन वन बनाना है और ये जो हमने चेन थ्री का पिकॉट बनाया था, ये जितने भी हमने टॉप पे बनाया हम इसमें वर्क करेंगे अपनी सेकेंड रो को। तो चेन वन बनाकर अपने हुक को ये चेन थ्री स्पेस में मैंने इंसर्ट किया हुक और एक सिंगल Crochet बना देंगे, वन सिंगल Crochet. अब चेन थ्री बनाएंगे, वन टू थ्री। अब ये जो स्पेस है चेन थ्री जो मैंने बनाया है ये और चेन वन के बीच में जो गैप है, तो यहाँ पर जाकर मैं टू सिंगल Crochet बनाऊंगी। ये पिकॉट की सेकेंड रो इस तरह बनाएंगे, इस तरह से। अब जो नेक्स्ट पिकॉट है इस पे सिंगल Crochet बनाएंगे, हुक इंसर्ट करेंगे इस तरह से। अब चेन थ्री, वन टू थ्री, ये जो गैप दिख रहा है जहाँ पर हमने सिंगल Crochet बनाया है, ये होल में हमें इंसर्ट करना है हुक को और टू सिंगल क्रोशेज बनाना है, वन टू, फिर से वही करेंगे। नेक्स्ट जो चेन थ्री पिकॉट है प्रीवियस रो का, उसमें सिंगल Crochet बनाकर अटैच करेंगे। फिर से चेन थ्री, वन टू थ्री, और ये जो गैप है इसमें हुक इंसर्ट करके टू सिंगल Crochet बनाएंगे, वन टू, और नेक्स्ट पिकॉट पे चेन थ्री पे हम इसे जाके सिंगल Crochet बनाकर अटैच कर देंगे। तो इस तरह हम सेकेंड रो को ऐड करेंगे इसके ऊपर। तो इस तरह से हम सेकेंड रो को भी कंप्लीट कर देंगे। ये लास्ट रो कंप्लीट हो गई है। इसे मैंने डबल Crochet बनाकर एंड कर दिया है यहाँ पर और थ्रेड को कट कर दिया है। अब इसमें beads ऐड करना ऑप्शनल है, जिसे मैं निडल और थ्रेड से ये जो होल्स है इसके सेंटर में मैं ऐड करने वाली हूँ। अगर आपको चाहिए तो आप ऐड कर सकते हैं, अगर नहीं चाहिए तो आप ऐसे भी सिंपल रख सकते हैं। तो यहाँ से निडल निकाला मैंने, पर्ल ऐड किया और निडल को इसमें से इंसर्ट करके अटैच करते रहिए और ये होल में जाकर फिट हो जाएगी इस तरह से। तो इस तरह से सारी पर्ल्स को ऐड करते रहिए।